हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Vaishali campus में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे railway ALP CBT two part में normalisation होगा या नहीं। तो मैं सब वीडियो में बता रहा हूँ कि होगा, तो आप लोग इसको ध्यान रखिए, पार्ट बी में नॉर्मलाइजेशन होगा। तो कुछ मुझे कमेंट आ रही है कि नॉर्मलाइजेशन होगा तो कैसे होगा, तो इसी वीडियो में हम पूरा डिटेल्स बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, को शेयर करें, करना मत भूलें। तो चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम आपको एक एक डाउट इसमें क्लियर करते हैं। सबसे पहला डाउट आप लोगों का था कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं। तो देखिए दोस्तों, आपको कोई भी आप अगर ट्विटर अकाउंट या कहीं भी आप रिप्लाई के लिए रेलवे को मैसेज करते हैं तो डायरेक्ट आपको कहता है आप नोटिफिकेशन में जाकर देखिए। आपका नोटिफिकेशन में डायरेक्ट लिखा हुआ है कि एक से ज़्यादा शिफ्ट में अगर एग्ज़ाम होती है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन होगा। तो वो अभी तक यही बता रहा है कि अपना मतलब नोटिफिकेशन में जाके देखिए। अगर नोटिफिकेशन में जाके देखते हैं तो उसमें डायरेक्ट लिखा हुआ है कि नॉर्मलाइजेशन हर मतलब स्टेज होगा, सी बी टी वन ये हो, जितने भी एग्ज़ाम हो सब में नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। और ये रूल ही करती है कि एक से ज़्यादा शिफ्ट में अगर एग्ज़ाम होती है तो आप लोग भी जानते हैं कि क्वेश्चन का लेवल ऊपर अप डाउन हो सकती है, तो नॉर्मलाइजेशन यहाँ होगा ही नहीं। तो ऐसे होगा कि जिसके इजी थे उनके तो नंबर इंक्रीज कर जाएंगे और हार्ड वाले आप भी लोग भी जानते हैं कि हार्ड पेपर भी आई है कोई कोई शिफ्ट में तो उसके नंबर कम जाएंगे। तो, तो यहाँ पे तो ये मतलब फेयर एग्ज़ाम नहीं हुआ, तो नॉर्मलाइजेशन तो बनती ही है यहाँ पे। अब बात होती है कि कुछ लड़के को कोई भी वीडियो डालो तो उसमें कमेंट आई सर नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा। तो देखिए इसमें हम यही बात करेंगे कि नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा। तो देखिए आप लोग भी जानते हैं कि टोटल नौ शिफ्ट में और एक कैंसिल हुआ था, तो मान के चलिए दस शिफ्ट में आपका टोटल एग्ज़ाम हुआ था, दस शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था। अब दस सौ शिफ्ट में आपका हर ट्रेड, जो इलेक्ट्रिकल हो या इलेक्ट्रॉनिक्स हो या फिजिक्स वाले के लिए हो या ट्रैक्टर मैकेनिक हो, जितने भी हो, मैकेनिकल हो, सिविल हो, सबके मिक्स लड़के बैठे थे। आप लोग भी जानते हैं कि आप लोग अगर एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके बगल में दूसरे ट्रेड के लड़के बैठे हुए थे। तब अब क्या किया जाएगा कि अपने ही ट्रेड में कंपेयर करके नॉर्मलाइजेशन होगा, कि ना कि दूसरे जैसे अब इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अब फिजिक्स से कंपेयर करके तो नहीं होंगे ना, फिजिक्स वाले के कंपेयर करके नॉर्मलाइजेशन, या इलेक्ट्रॉनिक्स वाले से या मैकेनिकल, मैकेनिकल वाले से या इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले से कंपेयर करके तो नहीं होंगे। तो जिसके अपने ही शिफ्ट में कंपेयर किया जाएगा उसमें ही नॉर्मलाइजेशन होगा।
ये आप लोगों को कंफर्म हो गई होगी कि अपने ही शिफ्ट में, जैसे मान के चलिए किसी के मान के चलिए पाँच शिफ्ट में एग्जाम हुआ होगा, कोई मतलब ट्रेड के बता रहा हूँ, तो पाँचों शिफ्ट का लेवल देख के तब नॉर्मलाइजेशन इसमें किया जाएगा। तो आप लोगों को कंफर्म हो गया होगा कि अगर आपका कौन सी शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है, अगर आपको लग रही है कि मेरी शिफ्ट सबसे कम हुई है या एक शिफ्ट में हुई है, दो शिफ्ट में, आप लोगों को अपने फ्रेंड्स से सब बात करके आपको मालूम चल ही गया होगा कि कितने कितने शिफ्ट में एग्ज़ाम थे। अगर कितने कितने शिफ्ट में उसको कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरे कितने कितने शिफ्ट में एग्ज़ाम हुए हैं, तो आप लोग कंफर्म हो जाइए कि पार्ट बी में नॉर्मलाइजेशन होगी। दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाह रहा हूँ इस वीडियो में कि आपको सोशल मीडिया पे अभी एक, एक व्हाट्सएप इस पे मैसेज वायरल हो रही है कि पार्ट बी में नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा और जिसके नॉर्मलाइजेशन होगा तो उसके लिए सेम सिलेबस होना चाहिए। तो देखिए सेम सिलेबस तो है, इसमें ट्रेड बाई मैं भी बोल रहा हूँ कि ट्रेड बाई कंपेयर करके नॉर्मलाइजेशन होगा, ना कि फिजिक्स, जैसे फिजिक्स हो गया टोटल से कंपेयर कैसे किया जा सकता है, सबका सिलेबस अलग-अलग है। इसीलिए अपने ही सिलेबस में, मतलब सिलेबस जो है मान के चलिए कोई इलेक्ट्रॉनिक्स लिया कोई मैकेनिकल लिया, इसमें दोनों में कंपेयर करके तो नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। इलेक्ट्रिकल वाले के मान के चलिए एक शिफ्ट है, सेकेंड शिफ्ट में भी इलेक्ट्रिकल है, ये दोनों में कंपेयर करके नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। तो नॉर्मलाइजेशन इस, इसी बेस पे होता है। तो आप लोग भी जानते हैं एक से ज़्यादा शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन होगा। एक से ज़्यादा शिफ्ट में पेपर हुआ है या नहीं, तो हाँ अभी, अभी तक मेरे जितने भी खबर आए हैं तो हुआ है। इसमें वो कोई बोल रहे हैं एक कारपेंटर की सबसे समस्या आ रही है, एक ब-, एक दो मैसेज मुझे आई है कि वो लोग बता रहे हैं कि कारपेंटर वाले के एक ही शिफ्ट में लिया गया है। तो दोस्तों मेरे अनुसार से तो अभी तक ऐसा नहीं है, सबको मिक्स करके लिया गया था एग्ज़ाम। अगर आपको ऐसा है तो आप अपने कमेंट में अपना कौन सी एग्ज़ाम में शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है मैसेज करें और सबसे रिक्वेस्ट करें कि मैसेज करके देख ले आप लोग इस जगह कि आपका कोई भी मिल जाए। अगर कारपेंटर के दूसरे शिफ्ट में हो सकता है कि कोई ऐसा हो वो बताएं कि मेरे दूसरे शिफ्ट में हो, तो अपना आप लोग कि कौन सी शिफ्ट में और कौन सा ट्रेड है आपका एग्ज़ाम हुआ है उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए, आपको मालूम चल जाएगा कि कितने कितने शिफ्ट में और कौन सी डेट में आपका एग्ज़ाम हुआ है। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करने करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें जिससे सभी को मैसेज पहुंच जाए। और कारपेंटर वाले की समस्या है अभी तक मुझे लग रही है कि वो एक दो मैसेज मुझे पास आई है कि वो बोल रहे हैं कि एक ही शिफ्ट में है। तो आप लोगों से जितने भी कारपेंटर वाले हैं या और भी ट्रेड वाले हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और अपना शिफ्ट कौन सी डेट में हुई है और ट्रेड क्या है और नंबर भी साथ में शेयर करें, और इससे आपको मालूम चले जाएगा कि मेरे में कितने कितने नंबर आ रहे हैं ट्रेड में और कितने भी ट्रेड भाई आपको पूरा इंक्वायरी हो जाएगी। तो नेक्स्ट अपडेट जैसे ही मुझे आती है, और रिजल्ट की बात रही तो रिजल्ट बहुत जल्द इसी मंथ में आ जाने की संभावना है। तो कैसे भी कोई अपडेट आती है तो मैं नेक्स्ट अपडेट में आपसे फिर मिलता हूँ। Thank you so much. Next update में आपसे फिर मिलता हूँ। Thank you so much.